हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सबका learningwithgautam YouTube channel में। तो आज के इस वीडियो में हम करने वाले हैं bpsc शिक्षक भर्ती 3.0 के लिए Music के यानी कि संगीत के महत्वपूर्ण प्रश्न को, जो कि आपके आने वाले एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्रश्न रहने वाला है। तो आप लोग वीडियो को अच्छे से ध्यानपूर्वक और लास्ट तक जरूर देखिएगा। तो चलिए शुरू कर लेते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। और फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, उस्ताद जाकिर हुसैन कौन सा वाद्य यंत्र बजाते थे? उस्ताद जाकिर हुसैन जो थे वो कौन सा वाद्य यंत्र बजाते थे? पखावज, तबला, नाल या फिर ढोलक? तो तबला बजाते थे उस्ताद जाकिर हुसैन, यानी कि ऑप्शन नंबर इसका बी हो जाएगा। और अगर आपसे एग्जाम में पूछा जाए उस्ताद जाकिर हुसैन का जन्म कब हुआ था, तो ये भी याद रखिएगा 1951 में, 1951 में उस्ताद जाकिर हुसैन साहब का जन्म हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं और अगला क्वेश्चन है हमारा, राग यमन का वादी स्वर क्या है? राग यमन का वादी स्वर क्या होता है? तो ग होता है राग यमन का वादी स्वर, यानी कि ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? तो ऑप्शन नंबर इसका ए हो जाएगा। क्या होता है? तो राग यमन का जो वादी स्वर है वो ग होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं और अगला क्वेश्चन है हमारा, सप्तक कितने प्रकार के होते हैं? तो सप्तक जो है ये तीन प्रकार के होते हैं, कई बार ऑलरेडी आप लोगों को बता चुके हैं, सप्तक जो है ये तीन प्रकार के होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, एक ताल में कितनी मात्राएं होती हैं? ये जो एक ताल होता है इसमें मात्राओं की संख्या कितना होता है? 10, 12, 14 या फिर 16? तो याद रखिएगा एक ताल में मात्रा जो है वो 12 होती है। कितनी होती है? तो 12 मात्रा होती है एक ताल में। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं और अगला क्वेश्चन है हमारा, संगीत में मुख्यतः कितनी पद्धतियां पाई जाती है? संगीत में मुख्यतः कितनी पद्धतियां पाई जाती हैं? 2, 3, 4 या फिर 5? तो 2 पद्धतियां पाई जाती है संगीत में मुख्यतः, यानी कि ऑप्शन में इसका ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, नियम अनुसार स्वरों के चलन को क्या कहते हैं? नियम अनुसार स्वर का जो चलन होता है उसे हम क्या कहते हैं? तो उसे हम अलंकार कहते हैं। सिंपल सा क्वेश्चन है लेकिन इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। अलंकार कहते हैं नियम अनुसार स्वरों के चलन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, सा ए प कहलाते हैं, तो ये क्या कहलाते हैं? वादी कहलाते हैं, चौ चल कहलाते हैं, अचल या फिर संवादी कहलाते हैं। तो ये क्या कहलाते हैं? अचल कहलाते हैं। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, याद रखिएगा। सा ए प जो ये कहलाते क्या हैं? तो अचल कहलाते हैं, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, निम्न में से यानी कि जो चार ऑप्शन दिया हुआ है इसमें से किस राग में ना किस राग के तीव्र में मे का प्रयोग होता है? ऐसा किस राग में होता है? भैरव राग में, यमन राग में, भूपाली में, देश में, किस में होता है? तो ऐसा होता है यमन राग में। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। देखिए जितना भी राग है ना, इस सब राग के बारे में आपको कुछ ही बातें याद रखना होता है। जैसे कि अगर बात करें यमन राग का, तो इसका क्या क्या आपको याद रखना है? वादी याद रखना है, संवादी याद रखना है, इसके गाने का समय, उसका इसका ठाठ क्या है, इतना बस आप याद रखिएगा। और एक आरोह और अवरोह, इतना बस आपको एक किसी भी राग के बारे में याद रखना है, ठीक है। और टोटल 32 से 33 राग है, उन्हीं के बारे में आपको याद रखना है। अगर इतना कर लेते हैं तो आपका 10 से 15 नंबर का क्वेश्चन तो यहीं से बन जाएगा, क्योंकि राग से मैक्सिमम जो है 15 नंबर 20 नंबर तक का क्वेश्चन रहता ही है, ठीक है। अब अगला क्वेश्चन कर लेते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, राग भोपाली किस ठाट का राग है? राग भोपाली जो है ये किस ठाट का राग है? तो कल्याण ठाट का राग है राग भोपाली, यानी कि ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिंदुस्तानी संगीत पद्धति में कितने ठाट हैं? हिंदुस्तानी संगीत पद्धति में ठाटों की संख्या कितनी है? तो 10 है। ऑप्शन नंबर इसका बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा अगला क्वेश्चन, पंडित रविशंकर किस वाद्य यंत्र के लिए प्रसिद्ध है? पंडित रविशंकर जो थे ना, वह किस वाद्य यंत्र के लिए प्रसिद्ध थे? तबला के लिए, शहनाई के लिए, सितार के लिए या फिर सरोद के लिए? तो सितार वादन के लिए पंडित रविशंकर जो थे ये प्रसिद्ध थे। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। या फिर ये सेम क्वेश्चन आपसे इस तरह से भी पूछा जा सकता है कि पंडित रविशंकर कौन सा वाद्य यंत्र बजाते थे? तो याद रखिएगा सितार वादन करते थे, सितार बजाते थे। और अगला क्वेश्चन है हमारा, राग देश का वादी स्वर क्या होता है? देख रहे हैं ना, बार बार वही पूछा जाएगा किसी भी राग के बारे में आपसे, वादी, संवादी, फिर उसके गाने का समय, आरोह अवरोह। तो राग देश का वादी स्वर क्या होता है? तो रे होता है राग देश का वादी स्वर, यानी कि ऑप्शन नंबर इसका डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, पंचम स्वर किसे कहते हैं? कौन सा स्वर? तो पंचम स्वर। अब पंचम स्वर किसे कहते हैं? तो रे, धे, सा या फिर प को। तो याद रखिएगा प को कहते हैं हम लोग पंचम स्वर, यानी कि ऑप्शन नंबर इसका डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शहनाई के लिए विश्वविख्यात कौन थे? इसका आंसर तो बच्चे बच्चे को पता होगा। शहनाई के लिए विश्वविख्यात कौन थे? तो बिस्मिल्लाह खान थे। बिस्मिल्लाह खान जो थे ये शहनाई के लिए विश्वविख्यात थे, प्रसिद्ध थे। ऑप्शन नंबर इसका बी हो जाएगा, ठीक है। और देखिए अगर आप लोग इस सब का पीडीएफ लेना चाहते हैं वो भी ले सकते हैं, और आपको पीडीएफ अगर ले लेते हैं और इसको कर लेते हैं अच्छे से तो इसके अलावा आपको कुछ भी करने की जरूरत नहीं है। क्यों नहीं है, ऐसा क्यों करें तो आपको बताते हैं। इस बस आपको केवल चार ही पीडीएफ मिलेगा, लेकिन ये चार पीडीएफ है ना, ये थोड़ा जैसे अगर थ्योरी की पोर्शन की बात करें तो ये बहत्तर पेज का पीडीएफ है। अब इसमें मिलेगा क्या क्या थ्योरी के पोर्शन में, तो देखिए आपके सिलेबस में जो कुछ भी दिया गया है, जो कुछ भी आपको पढ़ना है वो सब आपको इसमें मिल जाएगा। अब बुक में क्या होता है कि किसी बुक में आप राग के बारे में पढ़ते हैं, किसी बुक में आप घराना के बारे में पढ़ते हैं, हिंदुस्तानी संगीत का जो विभिन्न घराना है, तो बुक में भी ऐसा नहीं रहता कि एक साथ सब आपको मिल जाए और वो आप पढ़ ले। लेकिन ये जो पीडीएफ है, ये पीडीएफ बनाई गया है bpsc के लिए। bpsc के सिलेबस में जो कुछ भी मेंशन किया गया वो आपको इस पीडीएफ में पढ़ने को मिल जाएगा, ठीक है। टोटल ये बहत्तर पेज का पीडीएफ है। अब बुक में आपके साथ होता क्या है कि आप बुक में कोई टॉपिक किसी बुक में पढ़ते हैं, कोई टॉपिक किसी बुक में पढ़ते हैं, कोई कोई टॉपिक तो आपको मिलता नहीं रहता है, लेकिन इस पीडीएफ में आपको सब कुछ मिल जाएगा। टोटल आपको बत्तीस से तैंतीस राग पढ़ना है। अब राग में कौन सा राग पढ़ना है, राग में क्या क्या क्वेश्चन आ सकते हैं, सब आपको इसमें मिल जाएगा। चाहे हिंदुस्तानी संगीत का विभिन्न घराना हो उसके बारे में पढ़ना है, या फिर हिंदुस्तानी संग, जो संगीत है उसका इतिहास पढ़ना है, ये सब आपको इसमें देखने को मिल जाएगा, ठीक है। अगर इतना कर लेते हैं, अगर ये बहत्तर पेज का पीडीएफ है, अच्छे से इसको कंप्लीट कर लेते हैं, तो आपका थ्योरी जो है वो पूरा कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद आपको क्या चाहिए, प्रैक्टिस के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन चाहिए। देखिए एक क्वेश्चन होता है जैसा कि हम संगीत का क्वेश्चन हुआ, और एक क्वेश्चन होता है इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। अब इस दोनों में फर्क क्या हुआ, तो फर्क ये हुआ कि क्वेश्चन तो कहीं से भी आ, आ सकता है, लेकिन क्वेश्चन वहीं से आएगा जो सिलेबस में हमें दिया हुआ है। तो हम ऐसा कुछ भी कभी कभी क्या हो जाता है, हम ऐसा कुछ भी पढ़े जो हमारे सिलेबस से में दिया हुआ नहीं भी है, फिर भी हम पढ़ते रहते हैं क्योंकि हमें पता नहीं होता कि हमें क्या पढ़ना है। लेकिन इसमें जो क्वेश्चन है वो एक हज़ार क्वेश्चन है, और ये क्वेश्चन जो है सिलेबस के अनुरूप क्वेश्चन है। जो सिलेबस आपका दिया गया उसमें जो कुछ भी पढ़ना है उसके अनुरूप ही इस पीडीएफ को तैयार किया गया, सेकंड पीडीएफ को, जिसमें कि एक हज़ार क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा। और इस एक हज़ार क्वेश्चन को कर लेते हैं और थ्योरी को कर लेते हैं तो आपका ट्वेंटी थर्टी परसेंट क्वेश्चन तो यहीं से हो जाएगा। उसके बाद थर्ड की बात करें तो P Y Q best question, P Y Q यानी कि पिछला साल का क्वेश्चन है, पीवाईक्यू बेस्ड क्वेश्चन। अब ये क्या होता है, तो इसमें आपको मिलेगा जो पिछले साल में क्वेश्चन पूछे गए उस क्वेश्चन के बेस पर तैयार करके उसको एनालाइज करके जो क्वेश्चन होता है वो तैयार किया गया 500 क्वेश्चन। अब जैसे बात करें, पिछला साल अगर पूछा गया होगा कि दिल्ली घराना के संस्थापक कौन थे, तो उससे रिलेटेड इस साल किस तरह का क्वेश्चन पूछा जा सकता है वो एनालाइज करके तैयार किया गया क्वेश्चन है, वन लाइनर क्वेश्चन है। इसमें मिलेगा आपको थर्ड पीडीएफ में 500 क्वेश्चन, ठीक है। और फोर्थ पीडीएफ तो सबको मिलता है और ये सब एग्जाम के लिए सेम ही रहता है। इसमें टोटल आपको 112 क्वेश्चन रहेंगे वाद्य यंत्र उनके वादक से संबंधित। जैसे कि अभी पिछला क्वेश्चन थोड़ी देर पहले ही देखे थे कि पंडित रविशंकर कौन सा वाद्य यंत्र बजाते थे या फिर किसके लिए प्रसिद्ध थे, तो इस तरह का जो क्वेश्चन होता है इसी को कहा जाता है वाद्य यंत्र और उनके वादक से संबंधित प्रश्न, ठीक है। और ये प्रश्न आपको रहेगा इस पीडीएफ में, चौथे पीडीएफ में 112, समझ गए। और ये इस ये जो चौथा पीडीएफ है इसको अगर कर लेते हैं तो इसी से आपके 6-7 नंबर आ जाएंगे। कैसे आ जाएंगे, क्योंकि आपके एग्जाम में मैक्सिमम 7-8 और मिनिमम 5 से 6 क्वेश्चन bpsc में जो पूछा जाता है किसके, तो वो जो होता है जैसे वाद्य यंत्र उनके वादक इस सबसे संबंधित, ठीक है। और अगर इस चारों पीडीएफ को अच्छे से तैयार कर लेते हैं ना तो ये देखिए आपके एग्जाम में 80 क्वेश्चन रहेगा Music का, ठीक है। उस 80 में से 55 से 60 और मिनिमम जो है 50 तो रहेगा ही, यहीं से रहेगा, इसके बाहर से रह ही नहीं सकता। वो ऐसा इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि आपके एग्जाम में क्वेश्चन जो रहेगा वो आएगा कहाँ से, सिलेबस में जो दिया हुआ उसी टॉपिक से आएगा। और सभी टॉपिक को आप कंप्लीट कर लेंगे, प्रैक्टिस कर लेंगे, पीवाई क्वेश्चन को एनालाइज कर लेंगे, पीवाईक्यू क्वेश्चन को, तो क्वेश्चन कहीं से भी आएगा तो यहीं से आएगा, ठीक है। और जो लोग पेपर फर्स्ट का जो एग्जाम हुआ था एसटीटी का वो लिए होंगे पीडीएफ, तो उनको पता ही होगा कि जितना क्वेश्चन आपको दिए थे पीडीएफ में उसके बाहर से कुछ खास था नहीं। टोटल आपको 45 से 55 क्वेश्चन उसी में से देखने को मिला था जो पीडीएफ दिए थे, ठीक है। अब इसको लेना कैसे है, तो देखिए ओनली फोर्टी रुपीज़ है, कोई ज़्यादा बड़ी रकम नहीं है, ओनली फोर्टी रुपीज़ आपको पे करना है इस नंबर पे। ये नंबर है seven nine zero three eight two zero eight nine one. इस नंबर पे आप लोग फोनपे, गूगल पे, पेटीएम किसी भी माध्यम से ओनली फोर्टी रुपीज़, चालीस रुपये पे करके इसी नंबर पे इसका स्क्रीनशॉट भेज दीजिएगा और एक मैसेज कर दीजिएगा bpsc, आपको तुरंत पीडीएफ मिल जाएगा। और इस पीडीएफ को लेकर के आप लोग बहुत ही कम समय में और बहुत ही बढ़िया तरीके से तैयारी कर सकते हैं इस चारों पीडीएफ को कंप्लीट अच्छे से करके, ठीक है। और चारों पीडीएफ में देख सकते हैं आपको क्वेश्चन की संख्या, ये इस, जैसे सेकंड पीडीएफ आपको हज़ार क्वेश्चन है, इसमें फिर 500 है, फिर इसमें 112 है, यानी कि टोटल आपको 1600 क्वेश्चन तो यही हो गया। फिर उसके बाद थ्योरी का पोर्शन है 72 पेज का। अगर इतना कर लेते हैं ना, इसके अलावा आपको कुछ भी करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। थोड़ा बहुत आप कुछ कर देख सकते हैं, लेकिन इसके अलावा अगर इतना कर लेते हैं ना तो आपका जो कट ऑफ है वो इसी से क्लियर हो जाएगा, ठीक है। और इसके लिए कोई ज़्यादा बड़ी रकम नहीं, ओनली फोर्टी रुपीज़ पे करके इस नंबर पे, और वो जो पे कीजिएगा उसका स्क्रीनशॉट इसी नंबर के व्हाट्सएप पे भेज दीजिएगा, ठीक है। और एक मैसेज कर दीजिएगा BPSC, BPSC 3.0 music, बस आपको पीडीएफ जो है तुरंत मिल जाएगा, ठीक है। अब आते हैं अपने क्वेश्चन पे। तो अगला क्वेश्चन क्या था हमारा, नेक्स्ट क्वेश्चन है, राग में लगने वाला मुख्य स्वर कहलाता है। राग में लगने वाला जो मुख्य स्वर होता है उस वो कहलाता क्या है, कि राग में लगने वाला जो मुख्य स्वर होगा वो क्या कहलाएगा, वो कहलाएगा वादी, संवादी, अनुवादी या फिर विवादी। अब चार ऑप्शन दिया हुआ, अब इस चार ऑप्शन में सबको बताना है कि राग में लगने वाला मुख्य स्वर कहलाता क्या है, तो वो कहलाता है वादी, सिंपल सा है।
वादी कहलाएगा, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। अब अगला क्वेश्चन है हमारा, पंडित पन्नालाल घोष कौन सा वाद्य यंत्र बजाते थे? अभी ऊपर आपको पीडीएफ के बारे में बता रहे थे ना कि वाद्य यंत्र और उनके वादक से संबंधित प्रश्न, वो इसी तरह का प्रश्न होता है। वो जिस चौकसी में कि वाद्य यंत्र आता है, कौन वाद्य यंत्र कौन बजाते थे, किसके लिए कौन फेमस थे। जैसे अभी आपसे पूछ ले कि जरीन दारूवाला किसके लिए प्रसिद्ध थी, किसके लिए विश्वविख्यात थी, तो क्या बताइएगा। इस तरह से आपको याद रखना पड़ेगा, ठीक है। और वो पीडीएफ कीजिएगा ना, फोर्थ पीडीएफ जो आपको बताएं उसमें ये सब दिया हुआ है, केवल इसी टाइप का क्वेश्चन है उसमें। तो क्वेश्चन है पंडित पन्नालाल घोष कौन सा वाद्य यंत्र बजाते थे? तो सबको पता है बांसुरी वादन, बांसुरी के लिए फेमस थे Pandit Pannalal Ghosh, option number B हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ताल लिपि में एक्स चिन्ह से क्या सूचित किया जाता है? तो ताल लिपि में एक्स चिन्ह से जो है सम को सूचित किया जाता है, यानी कि ऑप्शन नंबर इसका बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, भरत मुनि की रचना कौन सी है? अब चार ऑप्शन में से आपको पढ़ के बताना है कि भरत मुनि जो है उनकी रचना कौन सी है। तो नाट्यशास्त्र जो है ये भरत मुनि की ही रचना है, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, पंडित रामचतुर मलिक किस विधा के थे? पंडित रामचतुर मलिक जो थे वो क्या थे? गायक थे, नर्तक थे, वादक थे, चित्रकार थे। तो गायक थे पंडित रामचतुर मलिक, ये सबको पता होगा, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, संगीत पारिजात के लेखक कौन थे? इसका आंसर भी ऑलरेडी सबको पता होगा, कई बार बता चुके हैं। संगीत पारिजात के जो लेखक हैं वो पंडित अहोबल हैं, यानी कि ऑप्शन नंबर इसका सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, किस ताल में दस मात्राएं हैं? वो कौन सा ताल है जिसमें कि मात्राओं की जो संख्या है वो दस होता है? तो झप ताल में मात्राओं की संख्या दस होता है, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। जैसे आपके सिलेबस में दिया गया जितना भी ताल है सबको आपको पढ़ना पड़ेगा। और आप क्या होता है कि कौन कई कई एक जो जितना ताल है वो आपको एक साथ बुक में मिलता नहीं है, कहीं कहीं से आपको पढ़ना पड़ता है। इसके लिए आप वो पीडीएफ जो पढ़िएगा तो उसमें जितना भी ताल है सब एक साथ आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक है। चलिए अब अगला क्वेश्चन कर लेते हैं। और नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, उस्ताद फैयाज खां किस घराने से आते हैं? उस्ताद फैयाज खां जो है ये किस घराने से आते हैं? आगरा घराने से आते हैं उस्ताद फैयाज खां, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, चार ताल में कितनी तालियां होती है? चार ताल जो है इसमें तालियों की संख्या कितनी होती है? तो चार होती है, ऑप्शन नंबर इसका बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, राग केदार किस ठाट से उत्पन्न होता है? राग केदार जो है किस ठाट से उत्पन्न होता है? तो कल्याण ठाट से उत्पन्न होता है राग केदार, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ताल में दो चिन्ह का क्या मतलब होता है? ताल में दो चिन्ह का मतलब क्या होता है? ताल में दो चिन्ह का मतलब होता है दूसरी ताली, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक सप्तक में कितने स्वर होते हैं? एक सप्तक में स्वरों की जो संख्या है वो कितनी होती है? तो याद रखिएगा सप्तक से सात, एक सप्तक में स्वरों की संख्या सात होती है। अगला क्वेश्चन है हमारा, जिस राग में आरोह, जिस राग के आरोह में पांच स्वर लगते हैं उसे हम क्या कहते हैं? तो उसे हम लोग औंडव कहते हैं। क्या कहते हैं? औंडव, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नी रे गा रे नी रे सा किस राग का पकड़ है? अब ये किस राग का पकड़ है? नी रे गा रे नी रे सा, ये जो हो जाएगा यमन राग का पकड़, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन क्या है हमारा? नेक्स्ट क्वेश्चन, इस षांडव जाति में कितने स्वर लगते हैं? पाँच, छः, सात या फिर आठ स्वर लगते हैं। कितने लगते हैं? तो छः स्वर लगते हैं सांडव जाति में, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, तीन ताल में कितनी मात्राएं होती हैं? तीन ताल में मात्राओं की संख्या कितनी होती है? तो सोलह होती है तीन ताल में मात्राओं की संख्या, यानी कि ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा।
ठीक है। अब अगला क्वेश्चन है हमारा, ये तो सिंपल सा क्वेश्चन है, स्वरों के ऊपर, स्वरों के ऊपर से नीचे उतरने के क्रम को क्या कहते हैं। देखिए इसका सिर्फ केवल दो ही क्वेश्चन होता है, एक होता है ऊपर से नीचे और एक होता है नीचे से ऊपर। तो यहाँ पर क्या है, इस स्वरों के ऊपर से नीचे, ऊपर जाएगा और फिर नीचे उतरेगा, उस क्रम को हम लोग क्या कहेंगे, तो क्या कहेंगे, अवरोह कहेंगे, ठीक है। और आपसे पूछा जाएगा कि यहाँ पर था ऊपर से नीचे, अब आपसे पूछा जाएगा नीचे से ऊपर जाने के क्रम को क्या कहेंगे, तो आरोह कहेंगे। और यहाँ पर ऊपर से नीचे का क्या कहेंगे, तो अवरोह। दोनों को अच्छे से याद रखिए, ठीक है। हो सकता है आपके एग्जाम में पूछ ले, नहीं भी पूछे तो सिंपल सा क्वेश्चन आपको पता होना ही चाहिए। अब अगला क्वेश्चन कर लेते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, दादरा में कितने विभाग होते हैं? दादरा ताल में कितने विभाग होते हैं, 2, 3, 4 या फिर 5। तो दो दादरा ताल जो होते हैं उसमें विभागों की जो संख्या होती है वो 2 होती है, यानी कि ऑप्शन नंबर इसका ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, राग भैरव का गायन समय क्या है, यानी कि राग भैरव जो है इसका, इसको गाया कब जाता है, तो प्रातः काल के समय सुबह 4 बजे से लेकर के 7 बजे के बीच तक, जो प्रातः काल का सुबह 4 से 7 के बीच होता है समय, उसी समय राग भैरव का गाने का समय यानी कि प्रातः काल, ऑप्शन नंबर इसका ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, राग देश किस ठाट का राग है? राग देश जो है किस ठाट का राग है, तो खमाज ठाट का राग है राग देश, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन और आज की इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है हमारा, जाति कितनी होती है, 2, 3 या 4 या फिर 5। तो जाति की जो संख्या है वो 3 होती है, जाति 3 ही होता है, ऑप्शन नंबर इसका बी हो जाएगा। आशा करता हूँ आप लोग को वीडियो अच्छा लगा होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए वीडियो के साथ। और रोज का क्लास होगा हर सा-, रोज 6 से 7 के बीच में जो है क्लास स्टार्ट हो जाएगा और रोज क्लास होगा, अच्छे से सभी क्लास को अटेंड कीजिए। और जितना आपको पीडीएफ बताएं अगर उसको अच्छे से कर लेते हैं, चारों पीडीएफ को अगर आप अच्छे से कर लेते हैं ना, और जितना आपको क्लास करवाएंगे इसके बाहर आपको कुछ भी करने की देखने की जरूरत नहीं है, क्योंकि आपके सिलेबस में जो कुछ भी दिया हुआ है वो सब आपको उस पीडीएफ में मिल जाएगा, उसको अच्छे से कर लीजिए कंप्लीट, आपका सिलेबस जो है पूरा कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए वीडियो के साथ।